पहले ही काहे आ जाती हो बकवास करने, जब सब कुछ क्लियर हो जाता तब बताती है। तुम अपने पति का कह रहे हो, तुमने इतना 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 करके छोड़ा है। बकवास करना बंद कर दे, बहुत हो गया तेरा नौटंकी ड्रामा। इतने दिन से तू इतनी बार अपने कमेंट को और अपनी बातों को बदल चुकी है, हम तेरे पे भरोसा नहीं करते। ओ भाई, इतने लोगों ने इनको ऐसे ऐसे बातें लिखी हैं, ऐसे ऐसे जज्बात व्यक्त किए हैं कि भाई साहब और कोई नॉर्मल इंसान हो तो उनके बदल जाए हालात, बदल जाए जज्बात। भाई आज कुछ ऐसे शुरू करने वाले हैं हम अपनी वीडियो की शुरुआत।
No, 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 no.
तो भैया आज हम एक ख्याल के साथ ई वीडियो का करेंगे शुरुआत। सुनो तुम लोग मिलकर एक साथ कि भैया बदल गए हैं दिल, नहीं दिल तो बना नहीं, फिर से बनाते हैं कि भैया बदल गए हैं दिल, बदल गए जज्बात, जिज्जी तूने ऐसा क्यों किया, टरू वालों के बदल गए ख्यालात।
मुझे अपने घर जाना है। मुझे घर जाना है। मुझे अपने घर जाना है।
भाई कल टरू वालों ने भी न कहा कि अब बहुत हो गया, बस बहुत ज़्यादा इस लड़की का दे दिया साथ, ऐसी ऐसी बात में बिना सिर पैर के। लेकिन कल ये जहाँ पाँच सौ हंड्रेड परसेंट दिए जा रही थी, आज वह एकदम आ गई है काला मुँह लेके। फिर भाई कल रात में जिज्जी ने जैसे वीडियो डाला, संझा का डाला था और रात तक भैया इतने मैसेज, इतने मैसेज, मतलब कमेंट्स भर भर के भर भर के जिज्जी लोग कहा करती थी ना, thank you so much, thank you so much, आपने भर भर के जो प्यार भेजा, दुलार भेजा।
मैंने कुछ पूछा? पूछा मैंने कुछ?
ना जाने कितनी बारी नौटंकी ड्रामा हमारे छुटकन्नी जिज्जी, बड़कन्नी जिज्जी, अरे बड़कन्नी जिज्जी तो भाई कह रही हम यूट्यूबर छोड़ दिया हैं, उनका कोई देखा ही नहीं जा रहा है, उधर उनके अलग से नौटंकी ड्रामा चल रहे हैं। और वैसे हमारा बड़कन्नी जिज्जी एकदम आग बबूला हो रही होगी कि ना से पीटी हम हन बिजनेस दिन हमारे बिजनेस खाए ले रही है, इतना कंट्रोवर्सी करके सारे व्यूज <laughs> कमाए ले रही है। और बड़कन्नी जिज्जी का बड़ी मुश्किल से जब दस पाँच बार थंबनेल बदलती हैं, दस पाँच बार टाइटल बदलती हैं तो बारह तेरह चौदह हज़ार पहुँच पाता है। जब देखो कि सात घंटा सात हज़ार व्यूज़, आठ घंटा आठ हज़ार व्यूज़, बहुत ही शर्म आता है भाई, आता है शर्म। अब पूछो काहे आता है। जिज्जी का सब्सक्राइबर देखें पाँच लाख समथिंग समथिंग और व्यूज़ भाई इतना कम। भाई उधर भी जितने भी इतना सब्सक्राइबर उनके भी बदल गया ख्यालात कि अरे झूठी चल निकल, अब बहुत हो गई तेरी बात। तो भाई अब हमार छुटकन्नी जिज्जी बड़कन्नी जिज्जी ने जो सब्सक्राइबर को उल्लू बनाने का सिलसिला था वो जारी रखा और सब्सक्राइबर अब जाग चुके हैं। भाई कल का वीडियो आप देख लीजिए, जिज्जी का जो कल शाम को वीडियो आया था उसमें जो भर भर के भर भर के लोगों ने प्यार दिया, सच्चाई वाला प्यार, रियलिटी वाला प्यार। क्योंकि भाई देखिए सबको पता है कि ये यथार्थ की दुनिया में रहना चाहिए। हम्म, जो एक ख्याली पुलाव तुम पकाए रहे जिसका कोई मतलब ही नहीं, बिना सिर पैर की बातें कर रहे हो, विगत ढाई दो साल से तुम्हारे सबके जो हालात हैं सबको दिख रहे हैं, किस तरीके से तुम साम दाम दंड भेद सब अपनाए के ऐसे ऐसे षड्यंत्र रची हो। टरू वाले बहुत सारे ऐसे लोग हैं भाई जो आ जाते हैं तुम्हारे पाठ लेने, पर भाई अब उनको भी तो समझ में आ रहा है कि ये का कर रही है। तो कह रही कि चट भी मेरी पट भी मेरी, कल जहाँ इतना परसों इतना प्यार वार जता रही थी चौदह तारीख को, और फिर एकदम से ये बोल रही है कि नहीं, हाँ ये मुंह काला करके आ गई का भगवानों न माफ़ कर पाई है, और मैं कुछ बताऊंगी नहीं, चुप रहूंगी। इतने नौटंकी ड्रामा लोग हजम नहीं कर पाए। हाजमोला की फैक्ट्री खत्म हो जाते खाए के, उसके बाद भी वो हजम ना होता है। कहा कि ना भाई साहब, ये सोचते हैं कि भाई हम हैं होशियार, बातों बातों में ना हम इनको जलील कर देंगे और यू वाला गेम खेलेंगे तो लोग इससे नफरत करने लगेंगे। तो भाई जीजी कल लोगों ने जब वाकई में प्यार दिया है ना, वो पचा वचा है या फिर पेट खराब हो चुका है, कहा कि ना यू प्यार की ही तुम हकदार हो। भाई इतना खेलो इतना खेलो जितना चल जाए, जितना लोग बर्दाश्त कर पाएँ। मतलब तुमने तो लोगों को एकदम फॉर ग्रांटेड ले लिया। मैं समझ रही हूँ कि भाई टरू वाले तुम्हारे साथ देने के लिए बेकरार रहते हैं, तैयार रहते हैं, हैं? लेकिन भाई एक हद तक ना वो कर पाएंगे। जहाँ तक तुमको सपोर्ट करना था टरू वालों ने किया, भाई इतना ज़्यादा किया, इतना ज़्यादा किया कि तुमको ना इनका कर्जदार है, मान लो अपने आप को तुम इनके कर्जदार हो, लेकिन वो तुम मानोगे नहीं, हम जानते हैं। तो भाई कुछ चीज़ें हैं ना जो जिज्जी को लोगों ने बोली उस पर थोड़ा सा प्रकाश डालना चाहेंगे, कहा कि बहुत है ज़रूरी यो प्रकाश है ना। जिज्जी इतने दिनों से लोगों को इतना उल्लू बना रही थी, इतना उल्लू बना रही थी, और कैसे मतलब यार इतनी जल्दी कौन कैसे बदल जाता है भाई। इसी से पता चलता है कि कितनी बड़ी कितनी बड़ी झूठी महिला है, कितनी बड़ी षड्यंत्रकारी है, कितनी बड़ी दिमागी है। हुँ? मतलब भाई नॉर्मल लोग तो ऐसा सोच भी नहीं सकते कि पल में प्यार, पल में तकरार, और पल में भाई जो प्यार था, पति था, मैं बीवी हूँ, मैं वाइफ हूँ, वाइफ, उसी वाइफ ने अपने पति को बोल दिया तेरा मुंह काला, मुंह काला कराए क्या है। अरे वाईटी पे ऐसे शब्द कौन बोलता है यार, तुम ऐसे शब्द बता रही हो, लोग इन सब शब्दों का अपने जीवन में, दैनिक दिनचर्या में यूज़ करेंगे, अच्छा लगेगा। अब टरू वाले कहीं अपने पति वति कह देंगे मुंह काला कराया क्या, तो भैया पति पता नहीं कहने मूड में, हर पति एक जैसा नहीं होता है, कहीं उनके बदल गए जज्बात तो खराब हो जाएंगे उनकी पत्नी के हालात हैं। ऐसे शब्द अवगत ना ही कराइए हैं, जिससे ना कोनो का नुकसान हो जाए। भाई तुम हो इंडिपेंडेंट नारी जो इतने दिन से अपने पति पे न जाने किस किस पे थी भारी, लेकिन हर कोई ऐसे खुरापाती चीज़ें नहीं कर सकता। और मान लो तुमका देखी देखा कर लिया तो का पता हो कि हालात जज्बात बदल जावे हैं, तो ऐसा ज्ञान ना ही देने का। हम्म चलिए जी, जिज्जी का तो जो ज्ञान था था ही ना, अब हम जिज्जी के बारे में ना जो भर भर के प्यार मिला है उसके बारे में थोड़ा सा ना हम प्रकाश डालेंगे, ज़्यादा नहीं थोड़ा सा। सबसे पहले भाई जो पहला कमेंट है ना, जिसपे ना तीन सौ, अरे भैया चार सौ के आसपास कुछ लाइक हैं।
तो जी चलिए थोड़ा सा ना जो जिज्जी को भर भर के भर भर के प्यार मिला है, हो सकता है इसमें आपका भी थोड़ा बहुत प्यार हो जो जिज्जी तक जा रहा हो। अगर आपका होगा तो आप ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। जो सबसे मनपसंद और टॉप पे कमेंट है वो है भाई, नहीं बता सकती तो वीडियो काहे बना रही हो, हैं फजूल में दोनों बहनें बोलती रहती हो। <laughs> भाई इन्होंने बार बार इस वीडियो में बोला था ना कि मैं बता नहीं सकती, मैं बताऊंगी नहीं क्योंकि मैंने वादा किया, मेरी जुबान की वैल्यू है। पता नहीं इतनी बातें इसने घुमाए घुमाए के ऐसा कोई चीज़ ना रहा होगा जो समझ न पाया हो। सबको समझ गया है कि इसका कहने का मतलब क्या है। हम तो कह रहे हैं वीडियो देखने का भी मतलब नहीं बनता, टाइटल से ही लोग समझ जा रहे थे। कैसी जुबान भाई, ये जुबान है। दर्शकों अगर ऐसी <laughs> जुबान होती है तो कभी भी ऐसी किसी महिला या ऐसे किसी पुरुष की जुबान ना लेना है कि अगर तुम अपना उसकी कोई बात बताओ, कह देना कि ना बताना, प्लीज़ बताना नहीं। अगर वो ऐसी जुबान दे तो ऐसे इंसान से बस भैया दो ही गज दूरी है ज़रूरी, कोरोना काल की तरह। ये हमेशा याद रहना कहा कि ऐसे लोग होते हैं। ठुश। मतलब भाई हमने तो बताया नहीं, हमने तो सिर्फ पहेलियाँ बजाई, अब लोग पहेलियाँ समझ गए तो हम क्या करें, ये उनमें से आते हैं। हम्म भाई 500% इन्होंने जिस तरीके से पहेली बुझाने में किया है, अपनी पति के लिए इन्होंने खेला था कि पति से लोग नफरत करने लगेंगे, पति के लोग कहेंगे कि भाई तू ऐसा है, तू वैसा है, तू अपनी बीवी के साथ दगाबाजी कर रहा। अरे कैसी बीवी, दो ढाई साल से कहाँ थी बीवी, तब इसको नहीं लगा था कि मैं वाइफ हूँ, मैं वाइफ हूँ। <laughs> तो भाई जो लोगों ने इनको धोया है ना
No, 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 no.
भाई, इतने पर नहीं रुके सब्सक्राइबर। भाई सब्सक्राइबर की भावनाओं से तुम खेल रहे हो, सब्सक्राइबर तुम्हारे लिए चिंता करते हैं, सब्सक्राइबर तुम्हारा इंतजार करते हैं, तुम सैड होते तो पूछते हैं कि का हो गया भाई, काहे सैड हो हैं, तुम्हारी ज़िंदगी से जुड़ जाते हैं, तुमको अपनी फैमिली की तरह समझने लगते हो। तुम लोग भी बोलते हो आप हमारी वर्चुअल फैमिली हैं, कबो कबो सब्सक्राइबर को भी तुम लोग गरियाते हो, तो तुम लोग ऐसे हो, लेकिन फिर भी सब्सक्राइबर तुम्हारे लिए सोचते हैं। तो भाई सब्सक्राइबर नहीं बोलेंगे, कब तक नहीं बोलेंगे हैं? एक लोगों ने तो ये बोल दिया, लो भाई इन्होंने भी बिल्कुल सही बात बोली मेरी तरह है कि कल तो हस्बैंड के साथ तुम वैलेंटाइंस मना रही थी, नाच रही थी, अब एक दिन में क्या हो गया, बोलते कुछ हो करते कुछ हो, सब्सक्राइबर को बेवकूफ़ बनाते हो। भाई बेवकूफ़ तो समझ ही रही हैं, इतने दिनों से बार बार ये लोग अपना जो भी मत है वो चेंज कर देते हैं, कभी कुछ कभी कुछ, और इतनी जल्दी कौन चेंज होता है। अगर तुमने इतनी कल कितने कॉन्फिडेंस के साथ, अभी वीडियो है डिलीट तो हुआ नहीं, जाके देख लीजिए जिसने नहीं देखा, कि अब ना ये डाइवोर्स तो होने के चांस ही नहीं है और बहुत जल्दी मैं ये अपडेट देने आऊँगी और अब ना मैं इस रिश्ते को 500% दूंगी, ऐसा कुछ जज्बात इसने व्यक्त किया था। फिर एक रात में बदल गए ख्यालात। 500 का भाई 5% भी तुम नहीं दे रहे हो, 500 तो बहुत ज़्यादा है। हुँ? इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा है कि भाई <laughs> कभी तुम दे नहीं सकती। बराबर तो तुम दे नहीं पाए, अगर बराबर दी होती या पच्चीस परसेंट दी होती, मैं कह रही हूँ फिफ्टी भी ना दी होती, तो शायद ही हालात जज्बात ना होते। दर्शकों आप सबको पता है कि इन्होंने हमेशा अपनी ज़िद बांधी है, किसी भी चीज़ को लेकर इन्होंने ज़िद करी है और इनकी कोई डिमांड रही तो प्यार दुलार से हर चीज़ पॉसिबल है, और अगर तुम शर्तें रखोगे प्यार में तो भाई नहीं हो सकता। इंसान कब तक झुकता रहेगा, कब तक? और ऐसी ऐसी डिमांड जिनका ना कोई सिर ना कोई पैर है। इकलौती माँ भाई, आगे पीछे उनके कोई बड़ा भाई भी नहीं है ankush के, और ना ही कोई के पिताजी हैं, तो माँ पिता एक साथ रह लेंगे और बीच बीच में जाके टेक केयर कर लेगा। ऐसी ऐसी शर्तें कि उसको तीर्थ व्रत भेज दो या फिर उनको नीचे भेज दो, ननद आए तो ऊपर ना आए, और न जाने ऑफ कैमरा ये क्या क्या करती होंगी जब ऑन कैमरा इनके ऐसे जज्बात हैं। और जब वीडियो में इतने त्रिया चरित्र करती हैं, वीडियो में इतनी बार बदलती हैं, तो भैया ऑफ कैमरा तो पता ही नहीं का का ये त्रिया चरित्र रचती होंगी, का का टारगेट करती होंगी, कैसे कैसे परेशान करती होंगी। ऐसी सोच वाली महिला से भगवान बचावे। हम्म तो भाई अभी तो ankush का रियल वाला वर्जन अभी आवा नहीं कहा, इसको जो वीडियो कल आवा है वो पुराना है। इनके वीडियो आवे के बाद अब उसने अभी तक वीडियो तो डाली नहीं, या हो सकता आ चुकी हो, मैंने तो अभी तक नहीं देखी है ना। तो भाई इनको समझ पाना मुश्किल है, नामुमकिन है। ये इतने दिनों में, जितने दिनों से मैं देख रही हूँ ना, मतलब विगत ढाई तीन साल से, उससे पहले तो एक अलग ही उसमें थी, दिल्ली वाले भैया से पहले भी अलग थी, लेकिन विगत जब से ankush इनकी शादी हुई है उसके बाद इनके जो जज्बात बदले, इतने ख्यालात बदले, इतनी बार बदले हैं, का ही बताया जा सकता है। और ऐसा नहीं यार कि शादीशुदा लाइफ ऐसा होता है कि भाई तुम कभी कुछ डिसीजन ले लो, कभी कुछ डिसीजन ले लो, हर चीज़ सोच समझ के करनी पड़ती है। इन सबके झोला तैयार रहते हैं, कहीं उठा के झोला चल देती हैं। हैं अब तुम्हारे घर में कोई नौकरी करने वाला, कोई भाई अब बड़ा परिवार होता तो कोई स्कूल बच्चा जा रहा होता, कोई नौकरी करने वाला, घर में माता पिता की टेक केयर करना रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। बस इनको सबको बहुओं के हक चाहिए, घर में हिस्सा चाहिए, प्रॉपर्टी में हिस्सा चाहिए, यू चाहिए वो चाहिए, लेकिन अगर कोनो रिश्ता निभाव कह दो तो ना छुटकन्नी ना बड़कन्नी, बस बड़ी बड़ी बातें हाँकने कह दो तो ये सब बड़ी बड़ी बातें करने youtube पे आ जाती हैं। परिवार, आप सबको सब्जी काटते हुए कैसा लगता है, आपको हमारी तरह घर गृहस्थी संभालते हुए कैसा लगता है, मैं इनके लिए खाना बनाती हूँ। अरे इसको परिवार नहीं ना कहते हैं, परिवार का मतलब जानती हो? नहीं जानती होगी, क्योंकि परिवार के साथ कभी रही नहीं, एक दो महीना भी एडजस्टमेंट नहीं कर सकती। बड़कन्नी तो वो वादा करके हर बार जाती कि इस बार ससुराल जाऊंगी, आज तक वहाँ नहीं जाती है। तो भाई बड़ी बड़ी बातें, बड़ा पाव खाते वाली बातें मत करो, यथार्थ की धरातल पे रखो कदम।
इनमें से आप लोग जितने लोग देख रहे हो, न जाने कितने लोगों ने कितना कितना समझौता किया होगा अपने स्टार्टिंग के जीवन में, और किस तरीके से परिवार के लोगों की सुननी पड़ती है। कई बार बहुत सारी चीज़ें पसंद ना होते हुए भी करनी पड़ती हैं। तो तुम्हारे हिसाब से तो अत्याचार हो गए जी नहीं, उसको कहते हैं कि भैया एक परिवार में हर चीज़ अपने हिसाब से नहीं हो सकती, हम्म, सबको एडजस्टमेंट करने पड़ते हैं, वो अत्याचार की श्रेणी में नहीं आते हैं। इंडियन कल्चर में यही होता है। पर तुम्हारे जैसे लोग अगर सारे लोग बन जाएं तो भाई साहब यहाँ पर 99% डाइवोर्स ही हों। हो सकता है कुछ लोगों को मेरी बातें रूढ़वादी लगें, कुछ लोगों को बहुत ही ज़्यादा बेकार लगें, कुछ लोगों को अलग भी लग सकती हैं। सबके अपने अपने माइंड अलग होते हैं, मैं उस चीज़ से एग्री करती हूँ, कोई बात नहीं, पर समझौता करना पड़ता। आप मानो या ना मानो, भले यहाँ तुम ब्रॉड माइंडेड बन जाओ या दिखावटी चीज़ें बोल जाओ, पर सच्चाई है कि कहीं ना कहीं आपने भी कोई समझौता किया होगा अगर आप एक मैरिड लाइफ में जी रहे हैं तो, चाहे वो अपने लॉज के साथ किया हो, घर परिवार के साथ किया हो, हस्बैंड के साथ किया हो, करना पड़ता है बॉस। <laughs> ज़िंदगी ऐसे नहीं चलती। या फिर सिंगल लाइफ जी लो, है अपने एक डंडी की तरह जीवन जियो, जिधर चाहे उधर झुको, आगे पीछे कोई है नहीं। कहते हैं ना कि आगे पूछ न पीछे पगहा, जी के मरे न रोवे गधा। <laughs> ये दादी कहा करती थी। तो या तो ऐसी लाइफ जीवन अपना जियो कि भाई किसी का कुछ इंटरप्शन नहीं होगा, कोई कुछ तुम्हें बोलने नहीं आएगा, और तुमको जैसे जिस लो में जिस फ्लो में बहना बहते रहो, कोई कुछ नहीं बोलने आएगा। तो ऐसी लाइफ सेलेक्ट की होती ऐसी सोच वालों को, जो ऐसी महिलाएं होती हैं उनको यही, जिनकी ये सोच होती है रील की तरह फिल्मी सोच कि भाई हमको तो ऐसे जीना वैसे जीना। देखो रील वूल में जो दिखाते हैं वो एक रील होता है, एक सच नहीं होता। और जो लोग इसको सच मान लेते हैं फिल्मी दुनिया को, फिल्मी स्टोरी को, सीरियल को, मूवीज़ को, तो भाई साहब ना वो हमेशा दुख ही रहते हैं। हम्म, और जब अपने पड़ोसी से, रिश्तेदार से, दीदी से, सहेली से, चाची से, काकी से, जहाँ अपने लाइफस्टाइल का ना कंपेयर करें, तहाँ तुम्हारे ज़िंदगी के टोटे लग गए। काहे कि भाई साहब उनके घर की कहानी अलग, तुम्हारे घर की कहानी अलग, तुम्हारा जीवन यापन अलग, तुम्हारा दैनिक दिनचर्या अलग। नहीं हमको तो वैसे ज़िंदगी जीनी है, हमको तो उनके जैसे जाना है, वो कैसे खुश रहती है। तुम्हें पता है वो जो खुश रहती है सोशल मीडिया पे 4-5 फोटो डालती है, वो उसके उस टाइम के होते हैं जब उनके यहाँ कुछ होता है या कहीं घूमने गए, उसके पीठ पीछे वो कितने कंप्रोमाइज़ करती, का का सुनती, का का बर्दाश्त करती। सबका ना सोशल मीडिया पे देख के बहुत अच्छा लगता है, वाह एक ज़िंदगी में का कहानी चल रही है, कितनी अच्छी ज़िंदगी होगी। भाई उसके पीछे भी बहुत कुछ होता है। तो ना ख्याली पुलाव ना ही जियो है, ये यथार्थ के धरातल पे अगर कदम रखोगे। छुटकन्नी जी जी अब इस चीज़ में तो पता नहीं तुम्हारा कुछ हो पाएगा कि नहीं, पर आगे की कहानी अगर तुम वाकई में अपना किसी के साथ लिखना चाहती हो, अकेले लिखना चाहती हो, और अगर किसी के साथ लिखना चाहती हो तो थोड़ा यथार्थ की दुनिया में आ जाना, ऐसे कुछ नहीं होता है। नहीं तो वो तुम्हारा फ्रिज, तुम्हारा दीवार, तुम्हारा ऊपर वाला पोर्शन वही है तुम्हारा हकदार। इसके अलावा भाई तुम्हारे हिसाब से वही बंदा चल सकता है जो वन ओनली हो, उसके आगे पीछे कोई ना हो, और जो भी तुम्हारी हाँ में हाँ करना चाहे, जिसको इसी चीज़ से मतलब हो कि भाई ठीक है, कोनो बात नहीं, चलो ठीक है, चलने देते हैं, हमको तो ना इसकी राज़ी में राज़ी हूँ और ये काजी है मेरा और ये लेके आता है डॉलर और मैं हूँ कमाता और इसी के आगे मैं अपना हूँ चले जाता, पीछे पीछे यार तुम्हारे पल्लू पकड़े चला आया करेगा, ऐसा कोनो ढूंढ ढाल लियो तो भाई हो सकता है आगे कुछ ऐसा कहानी है। दर्शकों आपको क्या लगता है कि ऐसा पॉसिबल है? एक कमेंट और है जिसके ऊपर थोड़ा सा प्रकाश डालना चाहेंगे। <coughs> अभी बहन तुम पति को छोड़कर यहाँ बैठ गई हो, पति तो दूसरी को ले आया, उसमें क्या गलत किया? ऐसे कमेंट न जाने कितने हैं कि अब तुमको पत्नी बनने का शौक है, अभी तक तुम कहाँ थी, हैं? तुम बहुत ही सधी हुई <laughs> ये वाला सुना, ये बहुत सॉलिड है। तुम बहुत ही सधी हुई औरत हो, हर समय अपना स्टेटमेंट बदलती रहती हो। बहुत ही अच्छे से समझे हैं आप इनके जज्बात को। आगे ये बोल रहे हैं कि भाई धिक्कार है इसी औरत पे, कुछ तो शर्म कर लो। वाह जी वाह, का सॉलिड तमाचा मारा है जिज्जी की सोच पर। गाल पे तो आप मार नहीं सकती, लेकिन जिज्जी को फिर भी ना सोच से कोई परहेज नहीं होगा। इतनी सारी सच्चाइयाँ पढ़ने के बाद भी वो कहेगी हेट कमेंट करने वाले हैं। मतलब भाई अगर इतने सारे लोग कोई बात बोल रहे हैं है ना, तो इसका मतलब है कि भाई कमी है कुछ आप में, लेकिन आपको इम्प्रूवमेंट करना ही नहीं है, हैं? एक बार वो बड़कन्नी जिज्जी के तो तुम्हारे भी हालात जज्बात बदल जाएंगे। व्यूज़ के लिए फिर तुम सबको धमकी दोगी कि मैं यूट्यूब छोड़ रही हूँ, मैं इंस्टाग्राम भी छोड़ दूँ क्या, मैं ये भी छोड़ दूँ क्या, मैं वो भी छोड़ दूँ क्या। अरे भाई अपनी हरकतें छोड़ दो, अपने ना हरकतों को सुधार लो, उससे ना तुम्हारा कुछ भला हो सकता है। हरकतें सुधारनी नहीं है, बाकी की चीज़ें चोचले करवा लो इन लोगों से, हैं। हमेशा एक्टिंग, हमेशा टारगेट, हमेशा लोगों को निशाने पे लेना, इसके अलावा इन लोगों को कुछ नहीं आता है। अब भाई तुम्हारे घर में जो तुम्हारी भाभी आई है, हम्म, उससे कुछ सीख सिखा लो। नई नई आई थी, मम्मी जी का पूरी रंगारंग पार्टी करा दी, सारी जिम्मेदारी संभाली, रिश्तेदारों को चाय पिया रही, उधर उधर जा रही, उधर इधर सामान उठा रही है। और भाई बाकी चीज़ें आप देख ही रहे हो, आने वाले टाइम में और चीज़ें दिख जाएंगी, लेकिन इस इनको उससे भी प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि भाई ये वो लोग हैं ना, इनको सिर्फ मैं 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 बकरी की तरह करने आता है कि अगर कुछ है तो मैं हूँ, कुछ है तो मैं हूँ, तुम तुम तुम, पानी कम। हम्म? इस आदत से दोनों बहनें हैं मजबूर। और हाँ, इनके यहाँ पर ये भी होता है कि कोई किसी की बात नहीं सुनता है। और हाँ, कुछ लोगों के ऊपर बातें थोपी जाती हैं, कुछ लोगों को स्क्रिप्ट दी जाती है, वो आपको पता है, और ये लोग चाह के भी ना नहीं कर सकते। तो भाई बॉस is the boss, हमेशा बॉस जो बोलते हैं वो करने पड़ता है, है ना। तो तुम ही लेकर आई थी सब कुछ, लाइव आकर बोल रही थी, उसमें कुछ तो बोली नहीं, तुम्हारी बहन और तुम्हारी माँ ने कोई कसर छोड़ी नहीं। <laughs> पूरा कुनबा एक साथ बैठा था एक बार टारगेट करने के लिए लाइन से, हैं मैं दमाद हाँ, मैं दमाद हाँ, मटर पनीर खावांगा। नोना जिज्जा ने भी टारगेट किया था, तब ये कहाँ भूल गई थी मैं बीवी हूँ, मैं वाइफ हूँ, वाइफ बाकी लोग हैं। तब तुम्हारे बीबी वाला रूप कहाँ नहीं जागा था जब तुम्हारे पति के, तुम्हारे घर के साथ सारे रिश्तेदार, नोना जिज्जा भी उसमें शामिल थे, मजाक उड़ाए रहे थे, तब आपका पत्नी रूप कहाँ था? अरे भाई वो तो आपको कितनी बार गिनाया जा चुका है। सबसे बड़ी बात, जब तुम्हारे पति का एक्सीडेंट हुआ तुम नहीं थी, बस बात खत्म। अब तुम कितना भी यहाँ बड़ बोला बन करो मैं पत्नी हूँ, मैं पत्नी हूँ, तुम पत्नी नहीं हो। तुम सिर्फ यहाँ पर एक टारगेट और जाल बिछाए रही हो। तुम्हारे जाल में नहीं फंसा, तुम्हारे धमकी से वो नहीं डरा, तुम्हारे धमकी से तू बयान बदल देते तो तुम खुश हो जाती हो। फिर तुमने अपना असली रूप दिखाई दिया पाँच सौ परसेंट देख के, हैं कि ये है मेरा असली रूप, मैं ऐसी हूँ, ठुश, है ना। तो बस यही है तुम्हारा हकीकत, यही है तुम्हारा फसाना।